हेलो साथियों कैसे आप लोग उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे थोड़ा सर्दी हो गया यार तो मैं आज एक टोपिक आप लोगों से डिसक्स करना चाहता हूं जो की कि इस पेसली अमोंग इंडियन जो है यह कंफ्यूजन बना रहता है कि किसी कंट्री का जो डेवलप्मेंट है किसी कंट्री का जो डेवलप्मेंट है यानि प्रोग्रेस है ठीक है तो उसको कैसे मेजर कर सकते हैं यानि मैं कैसे अनुमान लगा सकता हूं कि एक कंट्री जो है प्रोग्रेस कर रहा है या नहीं कर रहा है इंडिया इस देवलपिंग और नॉट तो कोई भी चीज को मापने का कुछ पैरामीटर्स होता है जैसे मान लो मेरी हाइट मान लो की चलो 167 है ठीक है सेंटीमीटर है तो मैं कैसे मापता हूं ठीक है मापने का टेप है मेजर्मेंट टेप उससे माप लिया ठीक है इसी तरह कोई कंट्री प्रोग्रेस कर रही है या नहीं कर रही है उसका मापने का टेप है ठीक है यानि वो पैरामीटर से तो उस पैरामीटर को हम देखते हैं कि अभी मेरा देश कहां पर है ठीक है देश कहां पर तो वहां से हम आक्रा लगा सकते देखो वर्सों से पुरे दुनिया में जो किसी भी कंट्री का जो डिवेलप्मेंट है उसको मापने का दो पेरामिटर बहुत ही क्या कहते है इस्ट्रोंगली फोलो किया जाता है मैं तर्की में भी था तो उसमें भी इस पर डिसकुस एकोनोमी तो एकोनोमी क्या होता जीडीपी जीडीपी क्या होता ग्रोस डॉमेस्टिक प्रोडट्ट इसका मतलब यह होता है एक लाइन में आप समझिए कि कोई देश आपको कोई देश जो कितना कमाता है ठीक है यानि इसका ऐसे भी सर्फ सकते है कि the amount a country earns ठीक है जो amount एक पेस कमाया वही उसका क्या हुआ जीडीपी हुआ ठीक है तो पहला फेक्टर यह है आप कितना पैसा कमाये हैं ठीक है क्या है पहला पहला पैरेमिटर किसी भी देश का डेवलेप्मेंट मापने का पहला पेरेमिटर क्या है जीडीपी ठीक है ग्रोस डॉमेस्टिक पूरा भी कहा गया है वो है किसी देश का unemployment कितना कम है जिस देश का unemployment जितना कम होगा वो देश उतना progress developed कह लाएगा पास सब्सक्राइब मेरे देश का जो अभी unemployment index है मत पूछो ठीक है आप एक पर Google कर ले मैं यह नहीं बोलूँगा 45 years में ऐसा हुआ है कि देश का जो unemployment rate है वो सबसे नीचे है दो तो और दुनिया में यह बहस चली दुनिया में डिसकेशन चला कि यही दो फेक्टर है development नहीं एक प्रोग्रेस्ट कंट्री या है उनका प्रोग्रेस मापने का तो बात हैं आगे जब चली तो यह नहीं हुआ उन्हों कि और भी फेक्टर्स हैं बहुत सारे फेक्टर्स हैं यह बास सही है तीसरा जो इंपोर्टेंट फेक्टर वह आप जान दीजिए उसके बाद डिसकस करेंगे तीसरा इंपोर्टेंट वर उसको बोलते हैं HDI रेंग क्या होता है trhdi के मतलब इंडेक्स है मेरी यावाज ऐस्ट होगा चुकि थद्धे तो हिम्हें टेशे से इंडेक्स हिंदी में मानं का सुच कांक यह ने बेक्ती का जो हूंन development index का मतलब आप यह समझेजिए कि आदमी का जो लिविंग स्टेंडर्ड एक डिसेंट लेवल अप लिविंग होना चाहिए तो वहां पर हम कहां है तो उसमें जो हम हैं इंडिया जो अभी है राइट नाव कहां पर एक सो एक तीसमा स्थान है इंडिया इंडिया ग्लोबल पो यहां घ्रत सब्सक्राइब करने इसके बाद बढ़र जो हुए वहां में आपको थोड़ा बता देता हूं कि इतना ही है हमारा वह रहिवन इक और तरीका होता है जो है कि विंडिया ने अलग अलग से नाम दे लिया है जिसे कुछ को बोलता है है happiness index में हम कहां है happiness index का मतलब यह हुआ कि आदमी कितना खुश है लिविंग स्टेंडर्ड क्या है पर्टिकुलर चीज का एक्सेज उसके पास है की नहीं है जो डिस अडवांटेश सेक्शन से लोग आते हैं उसके पास एजुकेशन का एक्सेज है की नहीं है इन्वारिमेंट फेक्टर भी है इसमें ठीकति यह सब जो है happiness index में आज जाता है जिसको हम सौट में बोले तो life expectancy कहलो ठीक है तो यह हुई उसके बाद जो मैजरिक फेक्टर जो मैं अभी बता रहा हूं उसमें मेरा देश काफी पीछे जा रहा है ठीक है वह आप याद रखना दुनिया में हर एक देशों का जो प्रोग्रेस मापी जाती है उसमें एक फेक्टर होता है कि उस देश दुनिया में जो वर्ल्ड पोवर्टी रेंख है वहां पे कहां लेंड कर रहा है ठीक है तो मैं आपको बताओं एक बुरी सा खबर भारत जो है 107 देशों में अभी जो आप एक बर देख लिजेगा बसे 2014 में इंडिया बहुत बैठर पोजीशन में था इंडिया जो वर्ल्ल पोवर्टी रेंख था वह था 90 सोरी 54 55 55 अभी 94 है जो की बहुत ही खराब इंडिया का जो वर्लड पोटी रेंख है वह बिलोब 40 होना चाहिए था विसे हमारा पैस पो इसको informal sector भी कहते हैं वो जो है पूरी तरह से क्या हो गया बरबाद हो गया ठीक है तो यह यह भी बहुत बड़ा factor है कि किसी भी country के development को मापने का आगे देखते हैं आगे क्या है कन्ट्री के पास जो है जुडिस ही जुडिसी बहुत अच्छा रोल पर यह कहा थे तर्किश में कहते है आदालेख आदाय आदालें बिल्कुन तेमेली तॉमिंड अधाले के रहे आदालेख करा दो किऌती हुए कं तो of Judiciary is the foundation of every government, ठीक है, यह every country, ऐसा इसका translation हुआ, एक्जेक तो नहीं हुआ, लेकिन यहीं हुआ, तो किसी भी हुकुमत को चलाने के लिए Judiciary जो है, बहुत important चीज़ है, अब कैसे important है, मैं आपका होताता हूँ, आप जो है जोट पे, जो है, एक शोट टम प्लेजर ले सकते हैं, छोटी यानि छोटे कम समय के लिए खुष्ली हासिल कर सकते हैं, जुल्म कर सकते हैं, लेकिन यह दोरों में नहीं बदलेगा, यानि आप 100 साल, 200 साल, 300 साल, आप यह नहीं कर सकते हैं, ठीक है, चुकि जो सच्चाई है, वह चिपती नहीं है तो सचाई चिप सकती है सचाई वह आपका शॉला है जो चिप सकती है लेकिन मिट नहीं सकती है तो यह एक जुडिसरी बहुत अच्छा करता है जुडिसरी में यह देखना होगा कि फेयर जज्जमेंट हो रहा की नहीं अब फेयर जज्जमेंट क्या है वाट इस जज्जमेंट ठीक है तो जुडिस जज्मेंट भी आप समझें यह जस्टिस समझें जस्टिस बहुतर होगा कि जस्टिस को समझें मैं चलो जस्टिस मैं मैं इसको बदा देता हूं Justice का Definition होता है कि justice मतलब Justice का Definition होता है a fair judgment just on the basis of law recognized by Constitution मैं as it is definition बता रहा हूं क्या होता है a fair judgment just on the basis of law recognized by Constitution स्का मतलब यह होता कि हिंदी में क्या होगा टासलेशन कि हिंदी में थोड़ा बताता हूं देखते हो कैसा होता है हिंदी में यह हुआ कि आप फैयर जज्मेंट करिए यानि एक ऐसा फैसला करिए जो पक्षपाती नहों जो कानून पर अधारित हो और वो कानून भारती सम्मिधान के खिलाफ ना ठीक है तो क्या हो रहा है देश तरकी कर रहा है यह सोट जनकारी थी आपको इस पर और अधिक जनकारी प्राप्त करनी चाहिए मुझे लगा कि मैं थोड़ा सा इसको शेर करूंगा दोचाल जगा ताकि लोग थोड़ा सा जागरूख हो जाएं क्योंकि एक डिमोक्रेटिक से ज्यादा ग्रेजवेट हो आपको पता है मेरे देश में कितने पर संद्लोग ग्रेजवेट हैं कि ओनली 14.5% वोटर इनडिया और ग्रेजवेट सिर्फ 14.5% जो सिच 14.5% जो वोटर एंडिया में वो ग्रेजवेट है यह 2014 का रिपोर्ट है ठीक है इस पर मेरी पूरी अधियाल इतना ही फिर कोई नई टोपिक लेकर आओंगा फिरी में ठीक है तब तक के लिए शुक्रिया बाई टेक केर अब ध्यान रखें अपना